प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे को लेकर नेता प्रतिपक्ष Rajendra Rathore ने Bikaner में तैयारियों को लेकर संभाग स्तरीय बैठक ली। इस मौके पर राठौड़ ने फर्स्ट इंडिया से खास बातचीत में कहा कि पीएम मोदी विश्व के लोकप्रिय नेता हैं। उनके आगमन से bjp कार्यकर्ता और आमजन उत्साहित है। bjp में सीएम फेस को लेकर नेता प्रतिपक्ष Rajendra Rathore ने कहा कि मुख्यमंत्री bjp का ही होगा, लेकिन मैं इस दौड़ में नहीं हूं, मैं छोटा सा कार्यकर्ता हूं। राठौड़ ने पेपर लीक, कानून व्यवस्था सहित कई मुद्दों को लेकर सरकार पर निशाना साधा।
प्रतिपक्ष नेता Rajendra Rathore Bikaner में हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 8 जुलाई को Bikaner आ रहे हैं। आज एक संभाग स्तरीय बैठक हो रही है और राठौड़ लगातार सक्रिय हैं। प्रधानमंत्री के मंचों पर मंच संचालन में माइक उनके हाथ में दिखता है, तो कहा जा सकता है कि Rajasthan में एक लीड नेता के तौर पर लगातार वो काम कर रहे हैं। राठौड़ साहब, प्रधानमंत्री मोदी का दौरा, एक तरफ कांग्रेस के लगातार आरोप कि बार बार मोदी आ रहे हैं, छह महीने में इतने दौरे हो गए, आंकड़ा देते हैं वो, और वो कहते हैं स्टेट लीडरशिप नहीं है इसलिए मोदी जी को कमान संभालनी पड़ रही है।
प्रधानमंत्री जी का आने का एक कारण भी है। जब किसी राज्य में प्रतिपक्ष की सरकार होते हुए भी हजारों हजारों करोड़ की आधारभूत संरचनाएं बनकर तैयार हो जाए, लोगों की सेवा के लिए तेईस तेईस मेडिकल कॉलेज बनकर तैयार हो जाए और उन सब का के पीछे खड़ी है केंद्रीय सरकार और जिसकी अगुवा है विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता नरेंद्र मोदी, तो उनका आगमन सुखद भी रहता है, प्रेरणाप्रद भी रहता है। कांग्रेस सरकार ने जिस छोटे नज़रिए से हर काम को देखना चालू किया है, ट्यूबलर विजन से, मैं समझता हूं कि ये संघवाद को कमज़ोर करने का है।
नेता के तौर पर Rajasthan में लॉ एंड ऑर्डर को लेकर आप लगातार सवाल उठाते रहे हैं, अभी भी कुछ घटनाएं ऐसी हुई हैं। Rajendra Rathore को क्या लगता है, हालांकि ऐसा नहीं कि भाजपा के समय में चीज़ें नहीं हुई हों, लेकिन फिर भी ये लगातार एक इशू भाजपा इसे बना रही है, तो क्या मोदी के दौरे के दौरान भी ये सब चीज़ें रहेंगी?
यहाँ प्रोटेक्शन मनी, गैंगस्टर गैंग का संचालन करे जेलों से, इस प्रकार की यहाँ परिपाटी नहीं रही थी जो आज हमारे सामने है। इनको संरक्षण कौन दे रहा है? हर चीज़ के पीछे जब कोई ना कोई सरकार की सरपरस्ती दिखाई देती है तो इसी प्रकार की बात है।
नई टीम भी बन गई है भाजपा की और ल्यूटिन मीडिया में अब ये नाम भी तैरने लगा है कि जो मुख्यमंत्री की चेहरे की रेस है उसमें एक Rajendra Rathore का नाम भी शामिल हो गया है।
कतई नहीं, कदापि नहीं। मैं
क्यों नहीं भाई, मेहनत करी इतने बार कि आप विधायक हैं।
मैं ज़मीनी कार्यकर्ता हूँ, मेरे जहन में वो काल्पनिक बातें कभी नहीं आती जिन जिन बातों तक मेरी पहुँच नहीं होगी। मुख्यमंत्री कौन बनेगा, कोई नहीं बनेगा, पर मुख्यमंत्री बने रहा भारतीय जनता पार्टी के लिए, इसके तन तन पल पल संघर्ष करेंगे, लड़ेंगे और भिड़ेंगे।
आखिरी सवाल, भाजपा किन मुद्दों को लेकर मोदी की सभा से लेकर और चुनाव तक लेकर जाएगी?
देखिए, सबसे बड़ा मुद्दा कानून व्यवस्था का है। दूसरा मुद्दा हमारे नौजवानों के अरमानों को जिस प्रकार लूटा गया है, पेपर लीक का है, बेरोजगारी का है।
और तीसरा मुद्दा सरकार की उन घोषणाओं का है जिसमें कर्जा माफ़ी भी शामिल है, जिसके अंदर बेरोजगारी भत्ता भी शामिल है और जिसमें बड़ी-बड़ी योजनाएं इन्होंने घोषणा कर दी, हम ये करेंगे वो करेंगे, जो एक भी अमली जामा नहीं पहना।
तो ये बहुत शुक्रिया। तो ये थे rajendra rathore जिन्होंने कई मुद्दों पर बात की, कांग्रेस पर निशाना साधा, प्रधानमंत्री मोदी के दौरे की तैयारियों को लेकर बोले, साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जनता है सब जानती है। खैर ये तय वास्तव में जनता को करना है, कहते भी हैं पब्लिक है सब जानती है। कैमरा पर्सन गुलाम रसूल के साथ Laxman Raghav, first India news, Bikaner.